हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात कर लेते हैं cesc limited की। क्विकली एनालिसिस देख लेते हैं, चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो cesc में आज आप देखें कि स्टॉक में अपवर्ड मोमेंटम देखने को मिला है। आज मोमेंटम नो डाउट अच्छा रहा है, बट एज एन आप उसको ना एक्सीलेंट नहीं कह सकते हैं क्योंकि स्टॉक में कोई बड़ा मूव नहीं रहा है अभी कि स्टॉक अपन को डेढ़ सौ तक पहुंच गया हो या वन फोर्टी फाइव का जो रिसेंट हाई है वो भी ब्रेक हुआ हो, तो ठीक चला है स्टॉक। बाकी आप देखें तो स्टॉक में काफ़ी दिन से ये साइडवर्स मोमेंटम बना, उसके बाद ये सपोर्ट स्ट्रॉन्ग बन गया, तो कहीं ना कहीं आज इसी सपोर्ट पे लेके स्टॉक में एक तेज़ी देखने को मिली है ऊपर की दिशा में। और जो तेज़ी अपनी रही है यहाँ से आज स्टॉक जो चलते हुए नजर आया फोर से फाइव परसेंट, तो ऊपर से ही चलते हुए नजर आया। अपन को जो सेलिंग आज देखने को मिली है वो वन फोर्टी के आसपास यहीं पर ही देखने को मिल गई। अब बाय टुमारो अगर स्टॉक फिर से तेज़ी पकड़ता है और इतना ही मूव करता है तो अपना टारगेट पहुंचेगा वन फोर्टी फाइव पे, जो रिसेंट हाई है वहाँ तक। और फिर अगर ये सस्टेन हो गया वन फोर्टी फाइव तो स्टॉक ऊपर की दिशा ही पकड़ेगा और वन फिफ्टी पे अपना बड़ा हर्डल फेस होगा। वन फिफ्टी सस्टेन करने के बाद चैनल के अंदर जो टारगेट रहेगा जैसे वन फिफ्टी एट तक, वहाँ तक स्टॉक जाने वाला है। तो कुछ ऐसा मोमेंटम रहेगा, ये अपने आने वाले दिनों में अपने टारगेट्स कुछ ऐसे ऐसे ऊपर की दिशा मिलती जाएगी। अब ऊपर के आपको टारगेट्स तो समझ आ गए क्या कैसे हैं, तो ये अपनी सारी हो गई हैं ऊपर की दिशा की रेजिस्टेंस। बात करें कि स्टॉक में सपोर्ट कहाँ रहेगा cesc में, तो सपोर्ट अपना पहला बनेगा नीचे की दिशा में वन थर्टी सिक्स पे somewhere here. Next support in the same line will be somewhere here one thirty four. One thirty four इतना स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, आप देखें यहाँ पे पूरे जोन में वन थर्टी फोर के नीचे नहीं गया, गया तो तेज़ी से वापसी हुई। यहाँ भी आप देखें वन थर्टी फोर पे सपोर्ट लिया और यहाँ पे भी, तो यहाँ से स्ट्रॉन्ग सपोर्ट वन थर्टी फोर निकल के आ रहा है, इसके ऊपर ही स्टॉक जाने की कोशिश करेगा, ना कि नीचे। और आप देखेंगे स्टॉक में नतीजे भी आए थे रिसेंटली, नतीजे अच्छे रहे। नाइनटीन्थ जैन को नतीजे जो आए, यही वजह है कि नतीजे इस दिन आने के बाद स्टॉक पुल बैक रहा नेक्स्ट डे, क्योंकि मार्केट को थोड़े नतीजे अनइवन देखने को मिले। यहाँ पे आप देखें इंडिसीजन कैंडल बनी, नेक्स्ट डे मार्केट क्रैश हुआ, उसके बाद आप तेज़ी पकड़ रहा है। तो cesc अब भागेगा नो डाउट, नतीजे अच्छे रहे इसलिए। और नतीजों में भी आप देख लें अगर, तो जो इनकी रेवेन्यू है, रेवेन्यू में फोर पॉइंट फाइव बिलियन रुपीज़ का यहाँ पे एक इजाफा हुआ है। और यहाँ पे आप देखें अर्निंग्स में भी आप देखें तो सिमिलर रही हैं, जितनी रिपोर्टेड थी उतना ही एस्टीमेट रहा है। तो यहाँ पे कोई एज एन अनइवन नहीं रहे, नतीजे सारे पॉजिटिव हैं। तो cesc आपको देखें तो कुछ ही दिन में आपको वन सिक्सटी के लेवल पे देखने को मिलेगा। जो भी रेजिस्टेंस होगी वो वन फिफ्टी के बाद वन फिफ्टी, वन सिक्सटी पर ही देखने को मिलेगी। डिविडेंड की बात करें तो जो एक्स डेट है वो फर्स्ट फेब है, अमाउंट है four point five zero rupees and the payment date will be eighteen Feb. तो ये डिविडेंड भी आ गया कंपनी का और आपके अकाउंट्स में एटीन फेब के अराउंड पहुंचेगा। तो यहाँ पे आप देखें cesc as simple as जैसा चल रहा था वैसे ही है, कुछ भी बड़ा चेंजेस नहीं है, बस जो सपोर्ट था स्ट्रॉन्ग में वो सपोर्ट स्ट्रॉन्ग बन चुका है 134। आने वाले दिनों में आपको टारगेट बहुत अच्छे देखने को मिलेंगे, तो यहाँ होल्ड करके ही रखिएगा। न्यू एंट्रीज अगर किसी को लेनी है तो आप ले सकते हैं, फिलहाल के लिए 150 पे ही थोड़ा हर्डल देखने को मिलेगा, यहाँ कहीं 150 या 160, 160 पे सावधानी बरतिए, क्योंकि यहाँ से अगर रिवर्सल बनता है तो क्योंकि आप देखें एक चैनल चल रहा है तो ये कुछ पैटर्न बनेगा, यहाँ से अगर रिवर्सल आता है तो यहाँ कहीं पकड़ना पड़ेगा, ये कुछ ऐसे ऐसे पैटर्न बनेगा, क्योंकि जब तक यहाँ तक ब्रेकआउट नहीं होता है ट्रेंड लाइन के ऊपर तब तक यही पैटर्न चलने वाला है। तो होपफुली सारी चीज़ें यहाँ मैंने क्लियर कर दी होंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.